तो गाइस यह है मेरे पास में एक रुपे वाला बजाज ओल का पाउच और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो यह है मेरे पास में 130 रुपे की काफी बड़ी बजाज ओल की सेसी तो गैस कभी आपने सोचाए कि क्या होगा जब हम सेम प्राइस की यहाँ पर बड़ी वाले CC लें और सेम प्राइस के पाउचे तो किसके अंदर जादा फायदा हमें देखने को मिलेगा तो गैस यहाँ पर आप देख सकते हो यह है मेरे पास में खाफी सारे 138 रुपे के बजाज ओल के पाउच और गैस यहाँ पर यह जो CC है इसका अमाउंट भी सेम है आप सिंप्ली मैं इसके उपर यह एक भी कर रख देता हूँ और इसका बेट भी मैं यहां से जीरो कर देता हूँ तो अभी आप देख सकते हो इसका जो मीटर है वो एकदम जीरो हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके नीचे इसका जो वेट है वो मेंशन कर रखा है 200 ml इसके अंदर वेट है और इसके जो MRP है वो है 138 रुपए जो में चलिए है सबसे पहले तो हम इसका वेट कर लेखं़ें है झाल झाल तो यहां पर आप देख सकते हो यह जो सीची ऑईल की इसमें से सारा ओईल हमने वाहर निकाल दिया और इसका वेट यहां पर आगर आप देखो तो इसका यहां पर वेट निकल के आया 171 ग्राम तो चलिए अब करते हैं इसको साइड में और अब बारिये इन पाउच इसको वे इसमेश करने शपके बारिये पहां आप देखा कर दो कि अजू है। तूंट यहां पर हमारे पास में बजाज ओल की सीसी और यहां पर हमारे पास में इस सीसी के इंदर से निकला हुआ और जिसका वेट आपने देखा था इसका जूवेट था वह उता 171 ग्राम और कासी यहां पर अगर आप देखो तो ये हमारा pouches के अंदर से निकला हुआ oil जिसका weight यहां पर आप देख सकते हुआज इसका weight है वो है 270 gram यानि कि guys फर्क यहां पर clearly आप देख सकते हो कि इसके अंदर से जो weight था वो तक करीब करीब 170 gram और जबकि हमारे pouches वाला जो oil था उसके अंदर था 270 gram यानि कि guys 100 gram का फर्क हमें याँ पर देखने को मिला है तो guys इस वीडियो को देखकर आप समझे गाए होंगे कौन सी चीज लेने के अंदर ज़्यादा है इस बड़ी वाली CC को लेने के अंदर या फिर इस एक उर्पे वाली pouch को लेने के अंदर तो okay guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही बाकि हम मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया करते हुए तक तक के लिए बाबाए